Friends, welcome to this channel. तो आज एक एडिटोरियल है जिसका नाम है who paid whom, यानी किसने किसको पे किया। ये आर्टिकल जो है वो बेसिकली जो इलेक्टोरल बॉन्ड है उसके बारे में ये बात किया गया है इस आर्टिकल में। एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट ने SBI को ये आदेश दिया था कि जो भी पैसे आपके पास आते हैं राजनीतिक पार्टियों के लिए कहीं से, तो आप उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो हमें दीजिए, है ना। लेकिन SBI ने क्या किया कि उसने इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज़ नहीं किया और ये एडिशनल टाइम मांग लिया सुप्रीम कोर्ट से कि हम तो अभी इंफॉर्मेशन आपको दे नहीं सकते हैं, हम आपको बाद में देंगे, बहाना एक तरह का। तो यही एडिटोरियल में जो लेखक हैं वो ये बता रहे हैं कि SBI कुछ कुछ कह करके, एक्सक्यूज़ दे करके, बहाना बना करके इंफॉर्मेशन को है ना अपने पास ही रखती है और डिस्क्लोज़ करना नहीं चाहती है। लेकिन ये लोग इंडिया में लोकतंत्र है और इसमें जो वोटिंग करने से पहले है वो जो भी मतदाता लोग हैं उन्हें अपने ये राइट है कि वो ये जाने कि कौन कौन सी पार्टी को कितना पैसा दिया गया और किसने किसने कितने पैसे दिए, ठीक है। तो उसी के आधार पे ये एडिटोरियल लिखा गया है। और ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड है ये एक तरह का मतलब इंस्ट्रूमेंट है जिसको यूज़ किया जाता है। ये 2017 में आया था, मोदी जी जब आए थे 2014 में मोदी जी आए थे तो 2017 में ये आया था, है ना, इलेक्टोरल बॉन्ड। तो ये एक तरह का इंस्ट्रूमेंट है जिसका यूज़ किया जाता है, क्यों तो राजनीतिक पार्टियों को पैसा देने के लिए। और पैसा कौन देती है, तो जो बड़े बड़े मतलब लोग हैं वो लोग देते हैं, या कंपनी लोग हैं, कंपनी के मालिक है, बिजनेसमैन लोग कह सकते हैं, वो लोग इन्हें पैसे देते हैं। क्यों देते हैं, तो उनको भी फ़ायदा होता है ताकि ये मतलब बिजनेस लोग ये सोचते हैं कि बिजनेसमैन लोग की ये पार्टी अगर सत्ता में आएगी तो वो हमारे लिए जो भी है ना इन्वायरमेंट है बिजनेस का उसको बहुत मतलब लचीला बना देगी, तो हम बिजनेस अच्छे तरीके से कर पाएंगे। तो इन सब के बारे में, ठीक है, तो इसी के बारे में ये एडिटोरियल है। तो चलिए हम पहले एक तो डायलॉग आपको दे देते हैं, क्योंकि ये चुनाव पे है, तो चुनाव के बारे में कि क्या होता है कि जब चुनाव जीतने से पहले जनता का पूरा विश्वास बना रहता है पार्टी पे, ठीक है। तो जनता कहती है, कसम जब उसने खाई हमने एतवार कर लिया, जरा सी देर ज़िंदगी को खुश खुशगवार कर लिया, ठीक है। फिर चुनाव जीतने के बाद राजनीतिक पार्टी जो होती है उनसे जनता कहती है कि बरसों हुए न तुमने किया भूल कर भी याद, वादे की तरह हम भी फरामोश हो गए, ठीक है। फिर क्या होता है कि जब ये राजनीतिक पार्टी जीत जाती है तो उसके बाद जो भी वादा की होती है तो वो वादा तो निभाती नहीं है, ठीक है। तो उस पर एक है कि तेरे वादे पे कहाँ तक मेरा दिल फरेब खाए, कोई ऐसा कर बहाना मेरी आस टूट जाए, ठीक है। फिर क्योंकि जनता सोचती है कि सभी पार्टी एक जैसी तो होती नहीं है, तो किसी न किसी पार्टी को तो हमें जिताना ही है। तो फिर जनता कहती है हर चंद एतबार में धोखे भी हैं मगर ये तो नहीं किसी पे भरोसा किया न जाए, ठीक है। तो चलिए बहुत हुआ, अब हम लोग ये एडिटोरियल पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसमें है who paid whom, who या क्या है सब्जेक्ट है, पेड क्या है वर्ब है, और हुम क्या है ऑब्जेक्ट है, किसने किसको पे किया, ठीक है, क्या तो पैसे, ठीक है। तो क्या लिखा है कि Supreme Court's directions on electoral bonds are clear, SBI must not lose any more time in complying. Supreme Court के जो दिशा निर्देश हैं इलेक्टोरल बॉन्ड पे वो बिल्कुल स्पष्ट हैं। SBI को इनका अनुपालन करने में यानी इन्हें इनका इस आज्ञा का पालन करने में कोई भी देर नहीं करना चाहिए, ठीक है। सुप्रीम क्या है, सुप्रीम कोर्ट एक नाउन है, सुप्रीम कोर्ट नाम है, कौन सा नाउन है, पोसेसिव नाउन है, क्योंकि यहाँ पे एपोस्ट्रोफी एस का यूज है, ठीक है। डायरेक्शन मतलब दिशा निर्देश, ये भी एक नाउन है। ऑन मतलब क्या, पर, ऑन प्रीपोजिशन है। इलेक्टोरल बॉन्ड ये भी नाउन है। आर क्या है, वर्ब है। क्लियर क्या, स्पष्ट एडजेक्टिव है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग पार्ट्स ऑफ स्पीच इसका मतलब आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। SBI फिर नाउन है, मस्ट क्या है, मॉडल एक्सिलरी वर्ब है। उसके बाद not adverb होता है, नो एडवर्ब होता है, not adjective होता है। लॉस एक वर्ब है, एनी एडजेक्टिव है, ठीक है। यहाँ पे एडवर्ब होगा क्योंकि इसके बाद एडजेक्टिव मोर है, मोर एडजेक्टिव है, टाइम नाउन है, इन क्या है प्रीपोजिशन है, और कंप्लाइंग क्या है जिरंड है, ठीक है। जिरंड एक मतलब नाउन है, वर्ब का नाउन बनता है। वर्ब जो होता है ना, एक तो ING form होता है, तो ING form में दो तरीके से यूज होता है, एक तो वर्ब के रूप में यूज होता है और एक जिरंड के रूप में यूज होता है, ठीक है। किसी वर्ब में ING लगा देते हैं तो वही जिरंड बन जाता है। तो कह रहा है in February a 5 judge bench of the Supreme Court ordered the State Bank of India to provide all information on electoral bonds including details on who purchased the bonds and which party received them.
कि फरवरी में क्या हुआ कि एक 5 जज के बेंच ने, किसके 5 जज के बेंच ने, सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने आदेश दिया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को कि आप सारे के सारे इन्फॉर्मेशन हमें प्रदान कीजिए। किस चीज़ के बारे में, तो जो इलेक्टोरल बॉन्ड का इन्फॉर्मेशन है वो, ठीक है, इंक्लूडिंग जिसमें शामिल होना चाहिए क्या क्या, डिटेल्स ऑन who purchased, मतलब जिसने बॉन्ड खरीदा है उसका भी डिटेल होना चाहिए, और जिस पार्टी ने इसको रिसीव किया है यानी इसे प्राप्त किया है उसका भी डिटेल होना चाहिए। और ये देना किसको है, to the election commission by 6 March, यानी 6 मार्च तक इलेक्शन कमीशन को देना है, ठीक है। तो 5 जज बेंच का मतलब 5 जज बेंच, सुप्रीम कोर्ट मतलब सुप्रीम कोर्ट, ऑर्डर मतलब आदेश देना, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मतलब state bank of India, provide मतलब प्रदान करना, ऑल मतलब सभी, इंफॉर्मेशन मतलब जानकारी, सूचना, इलेक्टोरल बॉन्ड मतलब इलेक्टोरल बॉन्ड, इंक्लूडिंग मतलब शामिल करते हुए, डिटेल मतलब विवरण, हु मतलब जो है ना, हु मतलब कौन होता है, लेकिन हु का मतलब कौन तब होता है जब क्वेश्चन पूछने का काम किया जाता है। यहाँ पे हु क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है, तो यहाँ पे होगा जो, जिसने, ठीक है। परचेज मतलब खरीदा, जो भी होता है, जिसने भी होता है। बॉन्ड मतलब बॉन्ड, विच मतलब फिर यहाँ पे जिसने, जो, और पार्टी मतलब पार्टी, रिसीव मतलब प्राप्त करना, देम मतलब उनको, ठीक है, उन सभी को। The court had also asked the EC to publish this information by March 13। तो कह रहा है कि कोर्ट ने EC को इस इंफॉर्मेशन को 13 मार्च तक प्रकाशित करने के लिए भी कहा था। हैड है तो कहा था, क्योंकि हैड प्लस V3 है, पास्ट परफेक्ट टेंस है, ठीक है। However last week SBI asked the court to extend the deadline for submitting details to June 30। However एक एडवर्ब है, हाउएवर मतलब फिर भी, लास्ट वीक मतलब अंतिम जो सप्ताह गुजरा है उस समय, SBI ने कहा था, आस्क्ड सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकेंड फॉर्म है तो पास्ट टेंस में से कौन सा past tense, simple past tense. SBI ने कोर्ट को कहा था कि आप जो समय सीमा है उसको बढ़ा दीजिए, किस चीज़ के लिए, तो जो डिटेल आप हमें बोले हैं जमा करने के लिए उसका जो डेडलाइन है, समय सीमा है, उसको आप 30 जून तक बढ़ा दीजिए। SBI ने किसको कहा था, सुप्रीम कोर्ट को, ठीक है। Accepting SBI's plea would have meant that the detailed information on electoral bonds would be available only after the elections। कह रहा है कि SBI का जो ये प्रार्थना था, याचिका था, उसको एक्सेप्ट यानी स्वीकार कर लेने का मतलब होता कि जो डिटेल्ड इंफॉर्मेशन है इलेक्टोरल बॉन्ड पे, मतलब पूरा विवरण वाला सूचना, वो अवेलेबल यानी उपलब्ध हो पाता केवल चुनाव के बाद ही, है ना, क्योंकि तब तक तो चुनाव ख़त्म हो गया होगा, चुनाव का रिजल्ट भी आ गया रहेगा, क्योंकि 30 जून हो गया ना, तो 30 जून तो बहुत हुआ। तो वही यहाँ इसमें कहा गया है इस editorial में लेखक बोल रहे हैं कि अगर SBI जो कह रही है कि 30 जून तक आप हमें टाइम दीजिए, तो तब तक अगर उसको एक्सेप्ट कर लेती कोर्ट तो पता चलता कि तब तक तो चुनाव भी ख़त्म हो चुका है और तब जा कर के ये चीज़ें पता चलती, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए, पहले पता चलना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे पढ़ते हैं। ये बात मैं अपने खुद से नहीं कह रहा हूँ, इसमें लिखा हुआ है। तो this would have deprived voters of vital information before they exercised their franchise. कह रहा है कि this would have deprived, इसने वंचित कर दिया होता किसको, यहाँ पे होता होता मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि वुड प्लस have का यूज है, ठीक है। वुड प्लस मोड have का यूज जहाँ होता है तो उसमें इसी तरीके से इमेजिनेशन किया जाता है, ठीक है। इमेजिनेशन का जो सेंटेंस है वो आता है, तो इसीलिए मैं होता लगा रहा हूँ लास्ट में, हिंदी जो मीनिंग है उसमें, ठीक है। तो कह रहा है this would have deprived, इसने वंचित कर दिया होता किसको, वोटर्स को। वोटर मतलब जो मत देने वाले यानी वोट गिराने वाले लोग हैं उनको। किस चीज़ से, तो महत्वपूर्ण सूचना से। वाइटल मतलब होता है महत्वपूर्ण। Before they exercised their franchise, जब किससे पहले, तो जब वे अपने मताधिकार का प्रयोग करते उससे पहले ही, मतलब जब आप वोट दे रहे हैं तो उससे पहले आपको जो इन्फॉर्मेशन जानना चाहिए और उसके आधार पर वोटिंग करनी चाहिए। अगर वो उसके बारे में जानकारी आपको वोटिंग के बाद दी जाए तो आप क्या हुए कि उस इन्फॉर्मेशन से वंचित हो गए ना। तो वही बात ये सेंटेंस कह रहा है कि अगर ये SBI का बात ये मान लिया गया होता तो एक तो रिजल्ट के बाद ये SBI इसको प्रकाशित करती और दूसरा ये होता कि जो वोटर लोग होते वो इस इंफॉर्मेशन से वंचित हो जाते और बिना जाने समझे किसी को भी वोट दे देते, ठीक है। तो the court's decision on Monday to reject SBI's plea is therefore immensely welcome. तो कह रहा है कि कोर्ट का जो ये डिसीजन है, निर्णय है जो मंडे को आया, कि जिसने SBI का जो प्रार्थना था उसको रिजेक्ट कर दिया सुप्रीम कोर्ट के इस डिसीजन ने, इसको इसलिए इमेंसली welcome करना चाहिए। इसका मतलब काफ़ी ज़्यादा इसका स्वागत करना चाहिए। इमेंसली मतलब होता है गहराई से, तो यहाँ पे गहराई से का मतलब क्या हुआ, बहुत ज़्यादा, है ना। तो the court, क्योंकि हम जो मीनिंग लेते हैं ना किसी भी इंग्लिश का तो उसकी उस सेंस के आधार पे लेते हैं, ठीक है। The court, और ये आपको पता कैसे चलेगा, तो आप धीरे धीरे जैसे रीडिंग करते रहेंगे ना और समझते रहेंगे चीज़ों को तो धीरे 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 आपके पकड़ में आने लगेगा। The court rightly asked the SBI for an explanation for its inaction. कह रहा है कि कोर्ट ने सही ही कहा SBI को कि आप जो है वो एक्सप्लेनेशन दीजिए, मतलब एक्सप्लेनेशन मतलब वो पूरा हमें एक्सप्लेन करके बताइए कि आपने इन एक्शन क्यों किया, यानी आपने जो एक्शन लेना चाहिए था वो क्यों नहीं लिया। In the last 26 days, हम आपको टाइम दिए थे तो 26 दिन में आप कोई एक्शन ही नहीं लिए, तो इसके बारे में हमें पूरा एक्सप्लेन करके बताइए। What steps have been taken by you, आपके द्वारा कौन कौन से कदम उठाए गए इसके लिए, है ना, इसको रोकने के लिए। The application is silent on that, इस बात पे तो आपका जो एप्लीकेशन है वो तो साइलेंट है, साइलेंट मोड में है, मतलब आप कुछ बोल नहीं रहे हैं, ठीक है। कौन, सुप्रीम कोर्ट ने SBI को कहा। SBI को कहने का मतलब जो SBI के रिप्रेजेंटेटिव होंगे उनको, है ना, CEO होंगे या जो भी होंगे उनको। The bank must not lose any time in complying with the order and furnish all the information by the close of business hours of March 12। कह रहा है कि बैंक जो है उसको निश्चित रूप से कि इस जो सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है उसका अनुपालन करने में किसी भी समय को गंवाना नहीं चाहिए और जो सारे इन्फॉर्मेशन है उनको क्या कर देना चाहिए, फर्निश कर देना चाहिए, यानी पब्लिश कर देना चाहिए, यानी बता देना चाहिए। By the close of business hours, कब तक, तो 12 मार्च को जो बिजनेस our होते हैं उस समय तक, ठीक है। Considering that SBI already has all the details, इस चीज़ को कंसीडर करते हुए, यानी इस चीज़ पे विचार करते हुए कि SBI के पास पहले से ही सारे डिटेल, सारे विवरण उपलब्ध हैं। The KYC information of the donor, जो दाता लोग होते हैं जो देते हैं पैसे, उनका KYC information है। और it has no reason to procrastinate, और इसका कोई भी कारण नहीं है कि इसको स्थगित कर दिया जाए, यानी इस चीज़ को स्थगित किया जाए, इसको रोक करके रखा जाए और इन्फॉर्मेशन ना दिया जाए, है ना, इसका कोई कारण नहीं है। The EC must also publish that information by 15 March। कह रहा है कि जो इलेक्शन कमीशन है उसको ये सारे इन्फॉर्मेशन 15 मार्च तक पब्लिश कर ही देने चाहिए। As the CJI said while reversing the electoral bond scheme in February, information about funding of political parties is essential for the effective exercise of the choice of voting. कह रहा है कि जैसा कि CJI ने कहा जब वो इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को रिवर्स कर रहे थे, यानी उसको उस पर जो भी चीज़ें थी उसको उल्टा कर रहे थे, उसके मतलब पक्ष में न जा कर के विपक्ष में उसका जवाब दे रहे थे फरवरी में, तो इंफॉर्मेशन अबाउट फंडिंग ऑफ तो पॉलिटिकल पार्टी को जो फंडिंग दी जाती है उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो इसेंशियल है, यानी ज़रूरी है। इसेंशियल मतलब ज़रूरी होता है। क्यों ज़रूरी है? For the effective exercise of the choice of voting, voting करने का जो विकल्प है उसको लागू करने के लिए ये प्रभावी है, ठीक है। तो उसी के प्रभावी होगा, उसी चीज़ के लिए ये जो पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग कहाँ से आई उसका जो इन्फॉर्मेशन है वो बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, ताकि लोग क्या करेंगे कि चॉइस के अकॉर्डिंग अपना वोटिंग करेंगे। मान लीजिए कि हम देखेंगे कि बीजेपी को फंडिंग बहुत ज़्यादा हुई है तो हम सोचेंगे कि नहीं बीजेपी तो मतलब बहुत पैसा इसके पास आता है और ये अपना मनमानी करती है, तो हम इसको वोट नहीं देंगे, हम किसी और को देंगे, हैं। तो इसका यही मीनिंग था, ठीक है। तो चलिए हम लोग अब नेक्स्ट जो पैरा है उस पर बढ़ते हैं। चलिए, तो क्या लिखा है, further SBI must also provide the matched data linking the donor of the bond with its recipient। Further मतलब आगे, SBI को निश्चित रूप से सारे मैच डेटा को प्रदान करना चाहिए। मस्ट का मतलब चाहिए होता है, प्रोवाइड मतलब प्रदान करना, ऑल्सो मतलब भी, ठीक है। मैच डेटा मतलब जो एकदम एक्यूरेट मिलता हुआ हो, कि तो किससे मिलता हुआ हो, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि linking the donor of bond, bond के जो प्रदाता लोग हैं उनको और जो इसको प्राप्त करने वाले लोग हैं इसको, इस दोनों को जो जोड़ता हुआ इंफॉर्मेशन है, डेटा है, वो निश्चित रूप से प्रदान करना चाहिए। किसको? SBI को। As the judgment had also noted, जैसा कि जो जजमेंट है, जो फैसला आया है उसमें भी नोट किया गया था, ध्यान दिया गया था, there is a legitimate possibility that financial contribution to a political party would lead to quid quo pro arrangements because of the close nexus between money and politics। ठीक है, कह रहा है कि there is a legitimate मतलब होता है वैध कानूनी, पॉसिबिलिटी मतलब होता है संभावना, फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन आप लोग जानते हैं वित्तीय और कंट्रीब्यूशन मतलब योगदान, पॉलिटिकल पार्टी जानते ही हैं, क्विड को प्रो का मतलब होता है किसी काम के बदले किया गया काम, है ना, उसको बोलते हैं क्विड क्रो प्रो। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या होगा, किस काम के बदले कौन सा काम है, तो जो बॉन्ड, इलेक्टोरल बॉन्ड जो जारी करती है पार्टियां और उसके बदले जो पैसे मिलते हैं पार्टी को, और फिर पार्टी क्या करती है जब सत्ता में आती है तो उस जो भी जिसने भी पैसा दिया है तो उसके बदले वो क्या करती है, उसको मतलब सुविधा प्रदान करती है। तो यही यहाँ पे उसी के बारे में बोल रहा है। क्विड को प्रो मतलब हो गया कि इस काम के बदले वो काम, यानी यहाँ पैसा मिल रहा है और उसके बदले जो पार्टी सत्ता में आएगी तो उसको सुविधा प्रदान करेगी, वो वाला है ना। अरेंजमेंट मतलब आप जानते हैं व्यवस्था, because मतलब क्योंकि, क्लोज मतलब बहुत ही नज़दीकी, नेक्सस मतलब होता है गठजोड़, संबंध, बिटवीन मतलब के बीच, मनी मतलब पैसा, पॉलिटिक्स मतलब राजनीति। तो कह रहा है कि there is a बहुत ही वैध संभावना बनती है इस बात की कि जो वित्तीय योगदान है जो पॉलिटिकल पार्टी को किया जाता है वो वुड लीड टू, वो क्या करेगा, किसको, यहाँ भी वुड लीड टू है, वुड का यूज़ संभावना को दर्शाने के लिए भी किया जाता है ना भविष्य में। तो वो क्या करेगा कि जो एक काम के बदले दूसरा काम है उस व्यवस्था को लागू करेगा। Because of, क्यों, क्योंकि जो मनी और पॉलिटिक्स के बीच में जो होता है ना वो संबंध, वो बहुत ही नज़दीकी संबंध होता है, ठीक है। As per the details provided by SBI, 22,217 electoral bonds were used for donating to political parties. As मतलब के अनुसार, एज पर मतलब के अनुसार, डिटेल मतलब विवरण, प्रोवाइडेड मतलब प्रदान किया जाना, इलेक्टोरल बॉन्ड मतलब इलेक्टोरल बॉन्ड, यूज किया जाना मतलब यूज मतलब प्रयोग किया जाना, किया जाना, डोनेट करना आप लोग जानते ही हैं, डोनेट करना किसी को देना है ना, और पॉलिटिकल पार्टी मतलब दान में देना, और पॉलिटिकल पार्टी मतलब पॉलिटिकल पार्टी। तो जैसा कि जो SBI के द्वारा जो विवरण दिया गया है उसके अकॉर्डिंग 22,217 इलेक्टोरल बॉन्ड को यूज कर लिया गया था पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट करने के लिए, ठीक है। As each bond would have two sets of information, as मतलब जैसा कि ईच मतलब प्रत्येक, बॉन्ड वुड have her bond में क्या होता, दो सेट ऑफ इंफॉर्मेशन होता है। कैसे, कौन कौन सा, एक डोनर का और एक रिसीवर का, एक देने वाले का और एक प्राप्त करने वाले का। This would imply a total of 44,434 information sets to be decoded, compiled and compared. ये संकेत करता है कि टोटल 44,434 इंफॉर्मेशन सेट को डिकोड किया जाता है, फिर कंपाइल यानी संकलित किया जाता है, और फिर कंपेयर किया जाता है यानी तुलना किया जाता है। कंपाइल संकलित मतलब जमा करना, कंपेयर मतलब तुलना करना, डिकोड मतलब आप जानते ही हैं किसी चीज़ को तोड़ करके उसका मीनिंग निकालना है ना, और इन्फॉर्मेशन मतलब सूचना। तो कह रहा है कि as the country's largest bank SBI has all the man power resources, it needs to match the data. कह रहा है कि जैसा कि कंट्री का जो सबसे बड़ा बैंक है SBI, उसके पास सारे मैन पावर रिसोर्स हैं, रिसोर्स मतलब सुविधा है ना, तो इसको सारे के सारे डेटा को मैच करने की ज़रूरत है, ठीक है। It also has all the details of the donors and recipients. इसके पास यानी SBI के पास जितने भी डोनर और रेसिपिएंट हैं उनके सारे डेटा उपलब्ध हैं। It must no longer seek refuge in the excuse of practical difficulties with the decoding exercise due to the stringent measures undertaken to ensure that the identity of the donors was kept anonymous. कह रहा है कि इसको जो है अब ज़्यादा देर नहीं करना चाहिए ये बहाना बना करके कि ये अपना आश्रय ढूंढे बहाने में, कौन SBI कि मस्ट नो लॉन्गर मतलब ज़्यादा देर नहीं, सिक मतलब ढूंढना खोजना, रिफ्यूज़ मतलब आश्रय, एक्सक्यूज़ मतलब बहाना है ना, कि प्रैक्टिकल डिफ़िकल्टीज है। SBI कहती है कि नहीं नहीं हमें तो प्रैक्टिकल डिफ़िकल्टीज आती है इस चीज़ को, तो हम आपको जो प्रैक्टिकल डिफ़िकल्टी है कि हमारे पास मैन पावर नहीं है, ये सप्लाई नहीं है, तो वो सप्लाई नहीं है, बहुत सारे डेटा हैं तो हम उस डेटा को आपको नहीं दे सकते हैं। तो वही कह रहा है कि इस तरह का कोई मतलब बहाना बनाते बनाते इसको बनाने में ज़्यादा देर नहीं लगानी चाहिए कि प्रैक्टिकल डिफ़िकल्टी का विद the decoding exercise के डिकोड करने के लिए due to the stringent measures. किसके कारण, तो स्ट्रिंजेंट मतलब होता है बहुत ही कड़ा, और मेजर मतलब कदम, है ना, अंडरटेकन जिसको लिया जाता है। इंश्योर मतलब सुनिश्चित करना, आइडेंटिटी मतलब पहचान, डोनर मतलब प्रदाता, और एनोनिमस मतलब गुमनाम, और केप्ट मतलब रखना। तो कि एसबीआई को अब ज़्यादा देर नहीं करनी चाहिए, पॉलिटिकल डिफ़िकल्टी का जो वो बहाना बनाता है और उसमें जो अपना आश्रय ढूंढता है, ऐसा नहीं करना चाहिए, और उसको इन सारे चीज़ों को डिकोड करना चाहिए जो भी इंफॉर्मेशन है। और ड्यू टू, और वो क्या, क्यों, क्योंकि जो कड़े मेजर हैं उसके कारण जो लिए जाते हैं सुनिश्चित करने में जो डोनर लोग होते हैं उनके पहचान को गुमनाम रखने के लिए, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट छोटा सा है वो भी पढ़ ही लेते हैं। अब लास्ट में है the EC must also be proactive on this issue. EC मतलब इलेक्शन कमीशन, मस्ट एक मॉडल एक्सिलरी वर्ब है, ऑल्सो मतलब भी, प्रोएक्टिव मतलब सक्रिय, है ना, और दिस मतलब यह, इशू मतलब मुद्दा, मतलब जो इलेक्शन कमीशन है उसको इस मुद्दे पर सक्रिय होना चाहिए। It should have in the first instance itself pushed SBI to release all the information. इसको क्या करना चाहिए, पहले मामले में खुद ही पुश करना चाहिए एसबीआई को, एसबीआई को धक्का देना चाहिए, ताकि ये धक्का देने का मतलब कि जोर देना चाहिए, ताकि वो क्या करे, सारा का सारा इन्फॉर्मेशन रिलीज कर दे। रिलीज करना मतलब प्रकाशित कर देना, है ना। It must not delay disclosing this information any further. इसको जो है सारे के सारे इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज करने में कोई भी देर नहीं करनी चाहिए। डिले मतलब देर, डिस्क्लोज करना मतलब प्रकाशित करना, this information मतलब ये सूचना, है ना, फर्दर मतलब आगे। आफ्टर ऑल मतलब सब कुछ होने के बाद, matters involving the world of campaign finance in India should be at the centre of the electoral process and it begins with the voters right to know. कह रहा है कि जो मामले हैं जिस इन्वॉल्विंग, जिसमें शामिल हैं कैंपेन मतलब अभियान का संसार, कौन सा अभियान, जो फाइनेंस वाला है, वित्त वाला जो संसार है वो भारत में, उसको इलेक्टोरल जो प्रक्रिया है उसके केंद्र में होना चाहिए। और it begins with the, और ये जो शुरू होता है वो कहाँ से शुरू होता है, जो मतदाता लोग हैं उनका राइट टू नो का जो हक है वहाँ से शुरू होता है, ठीक है। तो इसका फाइनली मतलब ये है कि भारत में जो वित्त से संबंधित अभियान है उसका जो संसार है उससे संबंधित जो भी मामले हैं वो क्या होने चाहिए, वो इलेक्टोरल जो चुनावी जो प्रक्रिया है उसके केंद्र में होने चाहिए। यानी जो भी बातें चुनाव से रिलेटेड है वो सारी की सारी बातें यहाँ पे होने चाहिए, लोगों के सामने होने चाहिए, ताकि लोगों को पता चल सके, क्योंकि लोगों को क्या है, राइट टू नो का पूरा पूरा हक है, ठीक है। तो ये आप लोगों को समझ में आया होगा। मुझे लगता है मैंने इसको थोड़ा फास्ट पढ़ाया है, लेकिन क्या करूँ, अब सारा पढ़ाना था और टाइम भी, फिर वीडियो भी बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, है ना, तो इसलिए मैंने थोड़ा फास्ट पढ़ाया।
और मीनिंग तो हालांकि सबका बता ही दिया है, कुछ कुछ का नहीं बताया होगा, हो सकता है मतलब किसी इंडिविजुअल वर्ड का मीनिंग हो सकता है, लेकिन सारा का बताया ही है। तो ये फिर भी मुझे लगता है कि 30-40 मिनट का वीडियो हो गया होगा, ठीक है। तो चलिए, गुड नाइट।